थोड़ा बहुत तो होगी। हेलो दोस्तों, जय हिंद। On behalf of Warriors Adda welcome you all. सब कुछ कर लेना लेकिन लम्हे जाया मत करना और गलत जगह पर जज्बे जाया मत करना। सरकारी नौकरी आपके शहर में भी मिल सकती है, आपके स्टेट में भी मिल सकती है, दूर दूसरे प्रदेश जाकर के जज्बे जाया मत करना। दोस्तों शुरुआत करते हैं क्लास की। बहुत बेहतरीन सी क्लास है ये है UPSI 2021 के लिए जो बच्चे तैयारी कर रहे हैं उनके लिए ये क्लास है। और हम लोग आईपीसी के वो क्वेश्चंस कर रहे हैं, वो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कर रहे हैं जो आपके एग्जाम में लगातार पूछे जाते हैं। और हमारा टारगेट है UPSI IPC के 350 क्वेश्चंस को करना। कितने क्वेश्चंस को करना? 350 क्वेश्चंस को करना। इस सीरीज में हम काफी सारे लोग लोगों से जुड़ चुके हैं, काफी सारे क्वेश्चंस ऑलरेडी कर चुके हैं। उसी श्रृंखला में हम आगे बढ़ते हैं। काफी सारे लोग हमसे जुड़ चुके हैं, सभी का स्वागत है। एग्जाम रिजल्ट है, ऋचा रघुवंशी हैं, आर एस वाराणसी हैं, सविता हैं, अजय हैं, एग्जाम रिजल्ट हैं, बहुत सारे लोग हैं। तो सभी का स्वागत है। जो भी आपके दोस्त मित्र यार हैं उनसे आप इस सेशन को शेयर कर सकते हैं। उसके बाद शुरुआत करते हैं आज की क्लास के। दोस्तों मैं एक चीज देखता हूं कि आपने भी इस चीज को एनालाइज किया होगा, मैं आपका बस कुछ सेकंड्स लूंगा। अगर मैं पूरे आईपीसी की बात करूं, किस चीज की बात करूं, अगर मैं मैं अगर आईपीसी की बात करूं तो आईपीसी में कुछ चैप्टर्स है जहां से मैक्सिमम सवाल बनते हैं। और अगर मैं पूरे के पूरे 23 चैप्टर्स में से ये तीन चैप्टर्स निकाल लूं जहां से सबसे ज्यादा सवाल बनते हैं, तो ये चीज तीन चैप्टर्स अगर आप तैयार कर लेते हो तो आप ये मान के चलिए कि 50% से ज्यादा आईपीसी आपकी तैयार हो चुकी है। तो दोस्तों ये तीन चैप्टर्स कौन कौन से हैं, ये तीन अध्याय कौन कौन से? पहला है चैप्टर नंबर चार, चैप्टर नंबर सोलह और चैप्टर नंबर सत्रह। यहां से मैक्सिमम क्वेश्चंस आपके एग्जाम में बनते हैं, ठीक है। तो आज हम लोग क्वेश्चंस लेकर के आए हैं। ये सारे के सारे क्वेश्चंस दोस्तों चैप्टर नंबर 16 से रिलेटेड है और खूब सॉरी चैप्टर नंबर 4 से रिलेटेड है और यहाँ से खूब सवाल पूछे जाते हैं। अजय बघेल कह रहे हैं सर 16 और 17, बिल्कुल सही बात है। तो 4, 16 और 17 ये तीनों बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर्स हैं, खूब एग्जाम में एकदम भरे रहते हैं। और आप पूरी तरीके से लर्निंग और लिसनिंग मोड में आ जाइए। शुरुआत करते हैं क्लास की। दोस्तों आज की क्लास का पहला सवाल जो सीरीज चल रही है उसमें 195th क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है। बहुत बेहतरीन सा सवाल, एग्जाम में खूब पूछा जाता है, इतना पूछा जाता है कि आप पूछिए मत। मतलब आप ये मान के चलिए कि अगर आप आपको आईपीसी या ये की MoolVidhi में सारे के सारे क्वेश्चन सही करने हैं तो आज की क्लास बहुत इंपॉर्टेंट है। और मैं आपको प्रॉमिस करता हूं कि आपके सेट में इस चैप्टर से आज की क्लास से एक क्वेश्चन तो मिलेगा ही मिलेगा, ठीक है। क्वेश्चन लिखा गया, एक जल्लाद जो मृत्युदंड निष्पादित करता है, जल्लाद सभी को पता है, ठीक, जल्लाद क्या होता है? किसी व्यक्ति को अगर फांसी की सजा हुई तो फांसी की सजा जज देने नहीं जाते हैं, उसके लिए एक व्यक्ति को अपॉइंट किया जाता है जिसका नाम है जल्लाद। वही उस व्यक्ति को फांसी की सजा फांसी फांसी पे चढ़ाता है, ठीक है ना, काले कपड़ों में होता है जनरली, ठीक है। तो जल्लाद मृत्युदंड निष्पादित करता है। भारतीय दंड संहिता के किस धारा के अंतर्गत वो आपराधिक दायित्व से मुक्त है? अगर किसी भी जल्लाद ने किसी भी व्यक्ति को मृत्युदंड, मृत्यु मतलब फांसी पे चढ़ाया है तो वो किसी भी तरीके का अपराध नहीं होगा। हर तरीके के आपराधिक दायित्व से भिन्न है, से मुक्त है। कौन से सेक्शन में बताया गया है? 97, 99, 98, 80। फटाफट बताइए इसका आंसर क्या है। और काफी सारे लोगों ने आंसर दिया है सेवेंटी, सॉरी 97 है कि 90, 79 है, 78 या फिर 80। काफी सारे लोगों ने आंसर दिया है 78। बहुत ध्यान से सुनिएगा दोस्तों, हमें पता है कि ये जो चैप्टर की शुरुआत होती है वो सिक्सटी, 76 से लेकर के 106 तक है, जिसको हम लोगों ने दो पार्ट में डिवाइड किया है, 76 से 95 और 96 से 106। ये तो प्राइवेट प्रतिरक्षा के अधिकार के बारे में बात करते हैं, निजी प्रतिरक्षा के बारे में बात करते हैं दोस्तों। ये बात करते हैं कोई ऐसे कार्य करना जो कि साधारण केसेस में तो अपराध है, लेकिन एक्सेप्शनल केसेस में जो कि चैप्टर 4 के अंतर्गत आते हैं, इसमें अगर वही काम किया जाए तो अपराध नहीं है, क्षम्य है। और ये आपका निजी प्रतिरक्षा के बारे में बात करते हैं। अब बहुत ध्यान से समझिएगा कि अगर कोई ऐसा कार्य जो कि जल्लाद ने किया है वो अपराध नहीं है, क्यों? क्योंकि धारा कौन से, अगर हम बात करें आईपीसी, आईपीसी की धारा 77 और 78 क्या कहती है? 77 कहती है कि को-, कोई जज है या फिर न्यायाधीश है, न्यायाधीश अगर कोई कार्य करता है तो वो कार्य न्यायाधीश के द्वारा किए गए कार्य जो है अगर कुछ गलत भी हो जाता है तो वो क्या है, उस कोई अपराध नहीं होता है, ये धारा 77 कहती है। 78 क्या कहती है, न्यायाधीश या फिर जज के आदेश, उसके आदेश से अगर कोई कार्य किया गया है तो वो कार्य जो है कभी अपराध नहीं बनता है। तो आदेश में कौन-कौन से लोग आ जाते हैं? जो पुलिस आई, कभी पुलिस का कार्य देखा जाए, अगर पुलिस ने, पुलिस को वारंट मिला किसी व्यक्ति को गिरफ्तार करने का, जैसे मान लो कि आपको वारंट मिल गया, आप दरोगा मिल गए, यू गॉट ए वारंट कि भैया गब्बर को गिरफ्तार करके लाना है, आप अपनी टीम के साथ काली पहाड़ी के नीचे रामपुर विलेज में गए गब्बर को गिरफ्तार करने के लिए, पूरे जद्दोजहद के साथ किसी व्यक्ति को आपने पकड़ा, आपने पूरी जानकारी इकट्ठा की, पता चला गब्बर है, लेकिन बाद में पता चला अरे, अरे, वो तो गब्बर नहीं, वो तो कालिया है, तो क्या आपसे अपराध हो गया? नहीं। तो पुलिस अगर किसी भी तरीके का कार्य करती है तो वो अपराध नहीं होगा, चाहे उससे गलती ही क्यों ना हो जाए। अगर कोई दरोगा है, जल्लाद है, ये सारे के सारे किसमें आ जाएंगे? 78 में आ जाएंगे। तो इस तरीके से हमारा आंसर भी होगा बिल्कुल सही। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, अच्छा, आज हम घर के बाहर पार्क में क्लास ले रहे हैं, बहुत बढ़िया पूजा, आपका ये जोश और जुनून बहुत काम आता है। इसी बात पे एक मैं शायरी बोल देता हूं, इश्क किया था हमने भी, इश्क किया था, हमारे मित्र Deepak Sir, उन्होंने ही जो है इसको लिखा है, इश्क किया था हमने भी, हम भी रातों को जागे थे, कंधों पर सितारों के लिए हम भी लंबी रेस भागे थे। समझ रहे हैं? तो अगर आप इन सितारों के लिए एक लंबी रेस भागने के लिए तैयार हैं और आपको इन सितारों से इश्क है, तो ये सितारे आपके कंधों पे बिल्कुल सजेंगे। क्वेश्चन नंबर 196 आपके सामने, बताइए इसका आंसर क्या होगा। आपके लिए मैं इन क्वेश्चंस को पढ़ देता हूं दोस्तों, क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन लिखा है, भारतीय दंड संहिता के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा निष्कर्ष सही है। आपके पास दो निष्कर्ष दिए गए हैं, इन दोनों निष्कर्ष को पढ़ना है और पढ़ने के बाद बताना है कि कौन सा निष्कर्ष इसमें से सही है। पहला लिखा हुआ है कि छह वर्ष का बच्चा, जैसे छह वर्ष का बच्चा आ जाए तुरंत आपको समझना चाहिए कौन सा कौन सा धारा दिमाग में घूम जाना चाहिए, भैया धारा बयासी से रिलेटेड कुछ है। छह वर्ष का बच्चा है, कुछ भी कर डाले कभी अपराध बन सकता है कि नहीं। अगर हम बात करें धारा बयासी और तिरासी की, बहुत ध्यान से समझिएगा, तो जीरो से सात वर्ष के बच्चे के बारे में धारा बयासी बात करती है और सेक्शन तिरासी करता है सात से बारह वर्ष के बच्चों के बारे में बात करता है। ठीक, पहले वाले केस में जो बयासी है, एटी टू है, जीरो से सात वर्ष का कोई बच्चा है कभी अपराधी नहीं होगा, कुछ भी कर डाले, क्योंकि ऐसा माना जाता है, कॉन्सेप्ट है, वो कॉन्सेप्ट क्या है, डोली इन कपैक्स। याद रखिएगा, खूब पूछा जाता है, डोली इन कपैक्स मतलब ये ऐसी गुड़िया है, इसको माना जाता है ऐसा गुड्डा है, ऐसा गुड़िया है जिसके अंदर क्राइम करने की कोई क्षमता नहीं है। तो बी बोला गया एक बच्चा है, बी ने मार धाड़ की ढेर सारी फिल्में देखी। अच्छा, फिल्में देखने का तो बहुत शौक है, अब फिल्म रिलीज नहीं हो गई तो लोग वेब सीरीज देखते हैं। अभी the family man web series आई, मुझे लगता है काफी सारे लोगों ने देख लिया होगा जिन्होंने इस वेब सीरीज को देखा। एक्चुअल में ये वेब सीरीज पुलिस से रिलेटेड है, तो अगर आपको वक्त मिलेगा, आपको लगता है आपके पास स्पेयर टाइम है, तो आप इस सीरीज को देख सकते हो। It is recommended to you all. लेकिन पढ़ाई का हर्जा करके बिल्कुल नहीं। अगर किसी ने देखी हो तो कमेंट करके मुझे बता सकता है कि सर मैंने फैमिली द फैमिली मैन का पार्ट टू देख लिया है। क्वेश्चन नंबर क्या लिखा हुआ है? लिखा हुआ है छह वर्ष का कोई बच्चा है, मारधाड़ की फिल्म देखता है, एक दिन वह बी को जोर से धक्का दे देता है। भैया वायलेंस तो आएगा ही, जोर से धक्का दे देता है जिसकी वजह से बच्चा बुरी तरीके से घायल हो जाता है। इन्हें कोई अपराध किया कि नहीं किया है? तो काफी सारे लोग अभी बताएंगे कि किया है, कुछ लोग बताएंगे नहीं किया है। देखना है कि किया है कि नहीं किया है। ठीक, अच्छा बात करते हैं दूसरा के, क्यों ने पी को बिना बताए एक नशीला पदार्थ पिला गया। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, नशीला पदार्थ पिलाना, और इसको और इंपॉर्टेंट बनाता है बिना बताए। ठीक, अगर बिना बताए नशीला पदार्थ किसी को पिला दिया जाए, आपको याद होगा धारा पिचासी और छियासी, ठीक, पिचासी छियासी, पिचासी बोलते हैं बिना बताए, इनवॉलेंट्री इंटॉक्सिकेशन, बिना व्यक्ति के व्यक्ति के मर्जी के विरुद्ध चीटिंग करके जबरदस्ती किसी को पिला दिया जाए। और छियासी क्या होता है, जानबूझ करके पीना। तो पिचासी पहले आता है, छियासी बाद में आता है। जब पहले पहले कोई आदमी ड्रिंक करना शुरू करता है तो उसको जबरदस्ती पिलाते दोस्त में तैयार, अबे साले तुम्हारे बेस्ट फ्रेंड के साथ ये कैसे नहीं पियोगे। उसके बाद जब एक बार सीख जाता है तो कहे साले बेस्ट फ्रेंड के साथ ही ऐसे सूखा सूखा ऐसा कैसे काम चलेगा।
तो आप देख लीजिए कि पिचासी का मतलब होता है इनवॉलेंट्री, अपने इच्छा से नहीं, और अगर अपने इच्छा से नहीं पिया है और कोई अपराध कर डालता है पी के तो छूट है, लेकिन इच्छा से पिया है, अच्छे से पार्टी की है, उसके बाद कोई अपराध हो जाता, किसी का एक्सीडेंट हो जाता, कुछ कर देता है, तो अपराध से छूट नहीं है, माना जाएगा कि उसने जानबूझ करके वो कार्य किया है। इतनी बात क्लियर हो गई। तो यहाँ पे बताया जाएगा जबरदस्ती नशीला पदार्थ किया है, पी ने आर की हत्या कर दी है, क्या उसने कोई अपराध नहीं किया है? तो दोनों ऑप्शंस हमारे सही हैं, नो क्राइम। तो इस तरीके से पहला और दूसरा दोनों सही, C will be the right option. और काफी सारे लोगों ने सी आंसर दिया है, both correct, is that clear? ठीक है, कंचन तिवारी कह रही कोई अपराध नहीं, सोनिया यादव कह रहे हैं no crime, very good. Priya Yadav 85 86 के तहत, 85 में नो क्राइम होता है, 86 में क्राइम होता है, C is the right option, very good. Singham है, काकू टीवी है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 197, बहुत बेहतरीन सा सवाल है, खूब पूछा जाता है। पूछा गया है निम्नलिखित में से कौन सा वाद उन्मत्तता, उन्मत्तता बोल लेते हैं, बोले तो पागलपन, इंसैनिटी, उन्मत्तता बोले तो पागलपन, इंसैनिटी, ठीक, या फिर उसको बोलते हैं पागलपन, पागलपन के वाद से संबंधित है। पहला है आर बनाम डडले एंड स्टीफन, दूसरा है डॉक्टर ऑफ पब्लिक प्रोसिक्यूशन बनाम विलियर्ड और मैकनाटन का वाद, और चौथा कौन सा है आर बनाम गोविंदा। अच्छा, एक, दो और तीन, ये तीनों वाद आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, पूछे जाते हैं, तो आपको पता होना चाहिए कि तीनों वाद कौन कौन केस से संबंधित है। अगर आपको पता हो तो बिल्कुल आंसर दीजिएगा मुझे कमेंट सेक्शन में। तो 197 का लोग आंसर बता रहे हैं C is the right option, M'Naghten का वाद। देखो मैकनाटन एक पागल आदमी था, ठीक है, कौन आदमी था? मैकनाटन, ठीक। तो मैक का मतलब होता है मैन, तो ठीक है, मैक का मतलब समझ लो माइक है, ठीक है, पागल ही आदमी है, जब भी देखो बड़बड़ाने चिल्लाने लगे। तो पागल आदमियों से रिलेटेड बात जो है वो मैकनाटन का वाद है। मैंने आपसे पूछा था आर बनाम डडले एंड स्टीफन और आर बनाम गोविंदा, ये दोनों के दोनों बात बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपको आइडिया है, आपको पता है कि किससे संबंधित, तो, तो आप कमेंट करके बिल्कुल मुझे बताइए। तो 97 का आंसर बेटा सी है। अगर कहीं पागलपन इंसैनिटी की बात करें तो मैकनाटन का वाद पागलपन या इंसैनिटी से संबंधित है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, बोला गया है अच्छा कोई व्यक्ति अगर पागल है, ये भी समझ लीजिए, तो धारा चौरासी कहती है कि अगर कोई व्यक्ति पागल है, क्या है? पागल है, अगर कोई व्यक्ति पागल है तो उसके द्वारा किया गया कोई भी कृत्य अपराध नहीं होगा। अगर कोई पागल व्यक्ति ने आपको चाकू मारा, ठीक है, तो पागल व्यक्ति के विरुद्ध एफआईआर दर्ज नहीं कर सकते हो, ठीक है। क्यों? क्योंकि उसको सेंस ही नहीं है। किस चीज के सेंस नहीं है? जो कृत्य कर रहा है उसके नेचर, उसके प्रकृति और उसके परिणाम, उसके रिजल्ट के बारे में। याद रखिएगा, पागल कौन? पागल वह कौन जिसको अपने जो कृत्य कर रहा है, जो उसने वर्क किया है, जो एक्ट किया है, उसके नेचर और उसके कॉन्सिक्वेंस के बारे में कोई जानकारी ना हो, उसको नेचर ना पता हो, उसका कॉन्सिक्वेंस ना पता हो, उसका प्रकृति ना पता हो, उसके परिणाम ना पता हो, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 198 आपके सामने दोस्तों, ये भी खूब पूछा जाता है, ठीक। Mukesh Kumar very good. Aman Verma क्या कह रहे हैं, good evening sir, good evening Aman, nice to see you. Kanchan Tiwari Lucknow, ठीक है। देखो आप लोगों के लिए आज बहुत बड़ी खुशखबरी की बात है कि लखनऊ से लॉकडाउन हट चुका है, ठीक, ऑफिसेस खुल चुके हैं, तो जो भी लोग लखनऊ आकर के हॉस्टल में रह करके पढ़ाई करना चाहते हैं उनके लिए खुशखबरी ये है कि हॉस्टल को कल या परसों से खोल दिया जाएगा और वो लोग आकर के आराम से तैयारी कर सकते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर। और जल्दी ही जैसे ही आपकी हॉस्टल में ऑफलाइन क्लासेस भी शुरू हो सकती हैं और जैसे ही कोई भी गवर्नमेंट का आदेश आता है कोचिंग्स वगैरह को ओपन करने के लिए, वैसे ही आपका नया बैच भी एकेडमी में स्टार्ट कर दिया जाएगा। क्वेश्चन है, भारतीय दंड संहिता की कौन सी धारा अनैच्छिक मध्यता के आधार पर प्रतिरक्षा से संबंधित? अनैच्छिक, अनैच्छिक तो 85 86 हम लोगों ने पढ़ा था, एक ऐच्छिक है एक अनैच्छिक है। अनैच्छिक कौन सी है फटाफट बताना है, ठीक है। सारे के सारे लोग सेशंस को लाइक जरूर कर दीजिए। कोचिंग कब खुलेगी? जल्दी खुल जाएगी, ये समझ लो अब जल्दी ही आपको लखनऊ आना है एकदम बेहतरीन तरीके से, और बस तीन महीने में ना फोड़ के रख देना है, UPSI बनना है, कंधों पे सितारे चाहिए ही चाहिए। अच्छा, कोचिंग आने का सबसे बड़ा फायदा आपको ढंग का स्टडी मटेरियल मिल जाता है, नंबर वन। आपको प्रॉपर स्पीड टेस्ट मिल जाते हैं, नंबर टू। आप अपने ही जैसे हजारों बच्चों के बीच में कंपीट करते हो, आप देखते हो कि कैसे बच्चा कोई टॉप करता है। अगर आप हजार के बीच में कंपीट कर सकते हो तो लाखों के बीच में भी आप कंपीट कर सकते हो और आप आराम से सेलेक्ट हो सकते हो। अगर हजार के बीच में कंपीट नहीं कर रहे हो तो समझ लो कुछ गड़बड़ है, ज्यादा पढ़ने की जरूरत है। अच्छा, समय रहते अगर ये पता चल जाए कि ज्यादा पढ़ने की जरूरत है तो फायदा ही है, नुकसान बिल्कुल नहीं। क्यों? क्योंकि पेपर के समय अगर आपको पता चले कि आपने अच्छी पढ़ाई नहीं की, ज्यादा पढ़ने की जरूरत थी, तो उस समय कुछ किया भी नहीं जा सकता। इसीलिए अच्छी कोचिंग ज्वाइन करने का बहुत फायदा होता है, ठीक। और तीसरी चीज क्या है कि जैसे जैसे आप स्कोर करोगे आप अपने इंप्रूवमेंट को ट्रैक कर पाओगे। वहां घर पे क्या होता है, आप इंप्रूवमेंट को ट्रैक ही नहीं कर पाते हो। आपको पता चलता है दो महीने पहले जैसी आपकी स्थिति थी वही स्थिति अभी बनी हुई है। कुछ लोग तो डिमोट हो जाते हैं, पता रहे कि दो महीने पहले तो थोड़ा कॉन्फिडेंस था, अब तो कॉन्फिडेंस और डाउन हो गया है। तो ये सारे प्लस माइनस प्लस माइनस होते रहते हैं। सिलेक्शन के लिए सिर्फ प्लस में ही जाना होता है, मतलब रिदम को एकदम बना करके रखना है, तभी मजा आएगा। बात समझ आ रही है? तो यहाँ पे आपको बताना है कौन सी धारा अनैच्छिक मत्था से संबंधित है, तो B is the right option 85। देखो कितने आसानी से आपको सारी चीजें दिमाग में धसी जा रही हैं, और जब आप उसको याद नहीं करना ज्यादा, रटना बिल्कुल नहीं। अब देखो पूरा का पूरा चैप्टर मैंने आज की क्लास में ही पढ़ा दिया। कभी भी आप ये वाला क्लास IPC 350 क्वेश्चन का आप जो है पार्ट 12 देखोगे, जैसे आप बारहवां पार्ट देखोगे आपका पूरा का पूरा चैप्टर आपको मिल जाएगा। और इसी तरीके से अभी हम लोग बहुत अच्छे तरीके से पूरे MoolVidhi को तैयार करने वाले हैं, आप बिल्कुल उसके टेंशन मत लीजिए, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 199 आपके सामने। फटाफट इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए। जितने भी लोग लाइव है और उन्होंने लाइक और शेयर नहीं किया है, फटाफट लाइक और शेयर कर दीजिए। विकास सिंह राजपूत हमारे साथ 85, बिल्कुल सही आंसर है Vikas. Kanchan Tiwari, offline classes और भी मस्त रहती है, बिल्कुल सही बात है, ऑफ में तो मजा आ जाता है। अच्छा, अनिया यादव कह रही सर मनीता यादव अपने सिस्टर के मोबाइल से पढ़ रहा हूँ। वेरी गुड अनिया, ठीक है सोन, ठीक है Sonia, Sonia very good very good very good. Shashank Sharma hello sir, hello sir everyone. Question आपका दिया गया भारतीय दंड संहिता के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा निष्कर्ष सही है। पहला दिया गया ए और बी के साथ, ए बी के साथ मनोरंजन है तो मुक्केबाजी करने के लिए, कभी भी मनोरंजन के लिए कभी मुक्केबाजी आ जाए, बंजी जंपिंग आ जाए, बॉक्सिंग आ जाए, तो मुक्केबाजी, बंजी जंपिंग, बॉक्सिंग में अगर किसी भी व्यक्ति को क्षतिकारित होती है, ज्यादा क्षतिकारित हो जाए, मृत्युकारित हो जाए, तो कभी भी अपराध नहीं होगा, ध्यान रखना, क्योंकि कंसेंट होती है, सहमति होती है। क्या होता है? सहमति होती है। पी दिया गया है, दूसरा क्या स्टेटमेंट है पी। अब इसमें क्या गया है कि बुरी तरीके से घायल कर देता, ए ने अपराध किया है, तो क्या ए ने अपराध किया है? बोला गया अपराध किया है तो ऑप्शन सही होगा, स्टेटमेंट सही होगा कि गलत हो गया, बताना है। पी एक मादक पदार्थ के प्रभाव में था जो उसने अपनी मर्जी से ली थी। अब देखो इसने अपनी मर्जी से मादक पदार्थ लिया था, जबरदस्ती नहीं दिया गया था, अपनी मर्जी से लिया था। अब सोचो पचासी लगेगा छियासी लगेगा। उसी मादक पदार्थ के नशे में यह ना समझ, समझ कर कि उसके हाथों क्या हो रहा है, उसने पी की, उसने क्यों की हत्या कर दी। पी ने कोई अपराध नहीं किया है, क्या उसने कोई अपराध नहीं किया है, बताना है। तो पहला वाला स्टेटमेंट तो सही है, मुक्केबाजी कर रहा है तो कोई अपराध नहीं हुआ है, इसमें कह रहे अपराध किया है तो गलत हो गया। पी ने अपराध किया है क्योंकि जानबूझ करके दारू पी, उसके बाद हत्या की, तो अपराध किया है, इसमें कह रहा है नहीं, तो ये भी स्टेटमेंट गलत हो गया। अच्छा, जब गलत वाले स्टेटमेंट आते हैं ना तो हरदम हमें क्वेश्चन का आंसर पता होता है, फिर भी हम गलत ऑप्शन टिक करते हैं, ऐसा बहुत बार देखा गया है। तो दोस्तों बहुत ध्यान से समझना है, इसमें अपराध किया है ऐसा बोला गया है तो अपराध नहीं है, इसलिए स्टेटमेंट हो गया गलत। इसमें कह रहा है कि अपराध नहीं किया है लेकिन अपराध किया है, ये भी स्टेटमेंट गलत हो गया। तो आपका आंसर कौन सा होगा? ना तो पहला सही ना तो दूसरा सही, B is the right option. और कई सारे लोग डी ऑप्शन लगाएँगे, ओ सॉरी गलती हो गई, बोथ रॉन्ग है ना। तो इस तरीके से, इस तरीके से गुगली आती है और हम बोल्ड होते हैं। और एक क्वेश्चन में बोल्ड होने का मतलब 2.5 मार्क्स। और जीएस में पिछली बार देखिएगा, जिन भी बच्चों ने 2017 में UPSI का एग्जाम दिया था, उसमें से ज्यादातर बच्चे जो फेल हुए थे, काबिल लोग, बेहूदों की है तुम बात ही नहीं कर रहे हैं, जितने भी डिजर्विंग एंड काबिल लोग फेल हुए थे वो जीएस में ही फेल हुए थे। Every single question put a very great importance, क्योंकि 50% तो सेक्शनल कट ऑफ था। तुम लोग तो लकी हो, इस बार 35% कर दिया गया, ठीक है। तो अगर मान लो एक दो क्वेश्चन से आप किसी भी सेक्शनल कट ऑफ को क्वालिफाई करने में फेल हो जाते, तब भी गनीमत है कि ओवरऑल मेरिट अगर आपकी अच्छी है तो पास हो जाओगे, ठीक है। नहीं वाला गड़बड़ हो जाता है काकू, बिल्कुल। नेक्स्ट क्वेश्चन, दोहरा शतक हम लोग बना चुके हैं, बधाई हो, कंग्रेचुलेशंस टू यू ऑल। 350 क्वेश्चन की सीरीज है जिसमें से हम लोग 200 क्वेश्चन पे पहुँच चुके हैं दोस्तों। कितने क्वेश्चन पे पहुँच चुके हैं? 200 क्वेश्चन पे। और 350 क्वेश्चन मैं आपको प्रॉमिस करता हूं पूरी की पूरी आईपीसी रटा दूँगा, एकदम रट चुका होगा, कुछ बचेगा नहीं, ठीक है।
और जब इसका अभी एक पूरा मैराथन क्लास लेकर के आएंगे ना, तो चैप्टर वाइज लेकर के आएंगे, ताकि एक एक चैप्टर के एक एक क्वेश्चन आपको क्लियर हो जाए, सारा कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हो जाए। राम गुस्से से श्याम को मारने का प्रयत्न करता है, ये क्वेश्चन हम लोग ऑलरेडी कर भी चुके हैं, क्योंकि आज मैं चैप्टर वाइज करा रहा हूं इसलिए मैंने इस क्वेश्चन को इसमें इंक्लूड भी किया है। राम गुस्से से श्याम को मारने का प्रयत्न करता है, श्याम की ऐसी स्थिति में प्राइवेट प्रतिरक्षा का अधिकार भारतीय दंड संहिता की कौन सी धारा में होगा? किसी भी व्यक्ति को शरीर, याद रखिएगा, बताइए, शरीर और संपत्ति की प्राइवेट प्रतिरक्षा का अधिकार, की निजी प्रतिरक्षा का अधिकार किसमें है, कौन से सेक्शन में है? निजी प्रतिरक्षा के अधिकार की हम बात करें तो 96 से लेकर के 106 तक होता है। फटाफट बता डालिए कि कौन से सेक्शन में शरीर और संपत्ति। पूजा यादव ने आंसर दिया है, कुछ लोग बच्चे बता रहे हैं डी आंसर है, डी बोले तो 96 आंसर है, ठीक, 96 बता रहे हैं सर, 96, 96, 96 टू 100 सही बात है, चैप्टर नंबर 4 से रिलेटेड है। 97 में आनिया यादव बता रहे हैं, वेरी गुड। अब जरा बहुत ध्यान से समझने की कोशिश करिए, देखिए सोनिया जी और बाकी सारे लोग भी, काकू टीवी 97, ठीक, देखो 96 किस चीज के बारे में बात करता है, पहले इसको समझिए। 96 बात करता है कि आपके प्राइवेट प्रतिरक्षा, या फिर एक चीज एक बात समझिए कि प्राइवेट प्रतिरक्षा में की गई बातें, प्राइवेट प्रतिरक्षा में अगर आप कोई भी कार्य करते हो, if you do nothing is offence done in private defence, आप प्राइवेट प्रतिरक्षा में कुछ भी काम करते हो तो वो अपराध नहीं है। इस चीज को डिफाइन किया गया है, बताया गया था 96 में। 97 में बताया गया है कि आप अपने शरीर और दूसरे के शरीर की, अपने संपत्ति और दूसरे के संपत्ति की रक्षा कर सकते हो। तो जब कभी भी शरीर और संपत्ति की रक्षा करने से रिलेटेड आएगा तो धारा 97। राम गुस्से से श्याम को मारता है तो श्याम को अपने शरीर की रक्षा करनी है, इसलिए 97 आपका ए बिल्कुल सही जवाब होगा। धारा 100 वो केसेस बताता है या फिर कंडीशंस बताता है कि कौन से कंडीशन में कोई व्यक्ति अगर आपके शरीर पे हमला करता है तो आप उसको भी मार सकते हो, मृत्यु कारित कर सकते हो, ठीक। तो वो टोटल कुल मिलाकर के केसेस बताता है, जो कि कितने केसेस हैं, 4 केसेस के बारे में बात करता है, है ना। तो इस तरीके से हमारा आंसर केसेस नहीं है, हमारा अधिकार के बारे में है कि हमको कौन सा सेक्शन ये पावर देता है, अधिकार देता है कि हम अपने शरीर और संपत्ति के लिए या दूसरे के शरीर और संपत्ति की रक्षा कर सकते हैं। तो आंसर है बेटा 97। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 201 आपके सामने है, बहुत बेहतरीन सा सवाल है, खूब एकदम दबा के एग्जाम में पूछा जाता है, सीखने में भी बहुत अच्छा है, सिंपल सा सवाल है। देखते हैं आंसर क्या है। किस मामले में आत्मरक्षा के अधिकार का उपलब्ध नहीं है? तो कौन से में है जिसमें आप अपनी आत्मरक्षा नहीं कर सकते हो? कौन सा ऐसा केस है जिसमें आप अपनी आत्मरक्षा नहीं कर सकते हो? दोस्तों फटाफट बताइए। तीन ऑप्शन आपके गलत होंगे, एक सही होंगे। जो आपका सही ऑप्शन उसी को टिक करना है। गलत ऑप्शन टिक करने पे आपको मिलते हैं 0 नंबर, सही ऑप्शन को टिक करने पे ही आपको 2.5 मार्क्स मिलेंगे। अगर आपको किसी भी क्वेश्चन का आंसर नहीं पता तो जरा ऑप्शन को ध्यान से समझिए, देखिए एलिमिनेशन मेथड। मैंने कहा कि हर सवाल का जवाब सवाल में ही छपा रहता है।
ज्यादा कुछ करने की जरूरत नहीं। तो सारे लगातार एक लाइन से आंसर्स आ रहे हैं दोस्तों, और I am really very proud. Adarsh Singh का सवाल जो गलत हुआ है, बाकी सारे लोग 100% श्योर। अजय बघेल कह रहे हैं कि sir A is the 100% correct, 200% correct, 101% correct. 201 का सवाल ए आ रहा है। कोई भी लोक सेवक, याद रखिएगा, लोक सेवक द्वारा किया गया कार्य, कोई भी लोक सेवक अगर कोई कार्य करता है तो उसके द्वारा किया गया कार्य जो है वो क्या है? लोक सेवक अगर कोई कार्य करता है तो उसके द्वारा किया गया कार्य कभी अपराध नहीं है। मान लो कि कोई पुलिस वाला है, ठीक, कोई पुलिस है, किसी को गिरफ्तार करने के लिए गया और जिस व्यक्ति को गिरफ्तार करना है वो कह रहा है नहीं नहीं नहीं, हम तुम्हारी गाड़ी से नहीं जाएँगे, मुझे पता है आपकी गाड़ी पलट जाएगी, और वो आने से विरोध करता है, अपने घर वालों गाँव वालों को बुलाता है कि भैया ईंटा पत्थर मारो, मुझे किसी तरीके से बचाओ, मैं नहीं जाऊँगा। और उसके बाद जब उसके ऊपर केस किया जाता तो कहेगा कि सर मैंने अपने आत्मरक्षा में, अपने आत्मरक्षा में ये ईंटा पत्थर चलाए, इस पुलिस वालों को मारे, तो ऐसा माना जाएगा क्या? नहीं माना जाएगा। क्यों? क्योंकि लोक सेवक के द्वारा किया गया कार्य प्राइवेट प्रतिरक्षा के अंतर्गत नहीं आता है। तो इस तरीके से ये ऑप्शन सही होगा। लेकिन कोई व्यक्ति आपराधिक अत्याचार को रोकने के लिए अपनी रक्षा कर सकता है, जंगम संपत्ति की रक्षा करने के लिए प्राइवेट प्रतिरक्षा का अधिकार दे रखा है। तो इस तरीके से ये दोनों ऑप्शन सही नहीं होंगे, उपरोक्त सही तो बहुत दूर की बात है। A will be the right option. Next question दोस्तों आपके सामने है, देखते हैं इसका क्या होगा जवाब। कह रहे सर इनकाउंटर 78 में आएगा कि नहीं आएगा? देखो इनकाउंटर जो है 78 में बिल्कुल आएगा। देखो इनकाउंटर क्या होता है, इनकाउंटर में मतलब ये होता है कि देखो सिंपल सा फंडा है, तथ्य की भूल, विधि की भूल, और 78 और 76 पे भी ये आ जाएगा। देखो क्या है 76 क्या बताता है, अगर कोई आपका ऑफिसर है, सीनियर ऑफिसर है, उसने आपको आदेश दिया कि किसी को आप शूट कर दीजिए, तो आप शूट कर दीजिए, क्योंकि विधि द्वारा बाध्य हैं। अगर विधि द्वारा बाध्य हैं और विधि द्वारा बाध्य होने के बाद आप किसी तरीके का कोई कार्य करते हैं तो वो आपके, वो किसी तरीके का क्राइम नहीं है। आपको पता है कि कोई आदमी क्राइम है और क्राइम के लिए जो आदेश आया है उसको शूट एट साइट का आदेश आया हुआ है, ठीक है, और उसको आप शूट कर देते हैं तो, अ, 76 के तहत जो है आप किसी तरीके का दोषी नहीं है, दैट इज, अ, कोई अपराध नहीं होता है। क्वेश्चन नंबर 202 दोस्तों आपके सामने है, लिखा है आत्मरक्षा का अधिकार, the right to self defence is, अपने शरीर के प्रति अपराध, अपने शरीर के प्रति अपराध, अपराध में प्रतिरक्षा, ठीक। दूसरा है दूसरे के शरीर के प्रति प्रतिरक्षा के लिए है, चोरी लूट और आदि अपराध से प्रतिरक्षा के लिए, या चौथा है डी सबके लिए, उपरोक्त सभी के लिए। तो काफी सारे लोगों ने आंसर दिया सभी के लिए, बिल्कुल सही जवाब है दोस्तों, सभी के लिए। देख लीजिए जब कभी हम बात करते हैं आत्मरक्षा का अधिकार जो को डिफाइन किया गया है 97 में, तो कह रहा है शरीर और संपत्ति, दो बहुत इंपॉर्टेंट शब्द दिए गए हैं, शरीर और संपत्ति। शरीर को बोलते हैं जान और इसको क्या बोलते हैं माल, ठीक, ये भी एक शब्दावली है, ठीक है, पुलिस में यूज की जाती है, जान और माल। आजकल माल को तो लोग पता नहीं क्या बोलते हैं, माल में माल इस समय मॉल वगैरह सब बंद है, ठीक है।
शॉपिंग वगैरह नहीं हो पा रही है किसी के। तो शरीर और संपत्ति, जान और माल, शरीर को क्या बोलते हैं? शरीर को बोलते हैं बॉडी, संपत्ति को क्या बोलते हैं? प्रॉपर्टी। अब सवाल यह है कि किसके शरीर की रक्षा आप कर सकते हो, तो इस चीज को बहुत ध्यान से समझ लो। अगर हम बात करें शरीर की तो आप अपने ओन, खुद की और दूसरे की, अदर की, और अगर हम प्रॉपर्टी की बात करें तो आप अपने खुद की और दूसरे की, अदर की, इन दोनों लोगों की आप रक्षा कर सकते हो। कोई समस्या तो नहीं है रे बाबा, समझ गए ना? 97 याद करके रखना, खूब पूछा जाता है आप लोगों के एग्जाम में, ठीक है। समझ के नहीं रखोगे तो गड़बड़ है, समझ के रखोगे तो बहुत अच्छा है। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर 203, क्योंकि मेरा तो सिलेक्शन हो गया, आपका बाकी है। मेरा टाइम गया, आपका शुरू। तो जब आपका टाइम शुरू हो गया है तो उसको क्या करना है, उसको बस एकदम एक ही सक्सेस की दिशा में लेके जाना है, उसको गुमराह नहीं करना बच्चा, ऐसे ऐसे करके सक्सेस की दिशा में लेके जाना है। क्वेश्चन नंबर 203 आपके सामने आ चुका है, फटाफट बताइए इसका आंसर क्या होगा। बहुत बेहतरीन सा सवाल है। प्राइवेट प्रतिरक्षा का अधिकार किससे संबंधित है? शरीर से, संपत्ति से, शरीर व संपत्ति दोनों से उपरोक्त में से कोई नहीं। कोई ऐसा बेहुदा ही होगा जो इस सवाल का जवाब ना दे दे। I can assure you 101% every individual attending this class will be able to answer this question well my bro. ठीक, हर एक व्यक्ति जो इस क्लास में बैठा है वो इस सवाल का जवाब दे देगा, दे देगा, इसका मुझे पूरा विश्वास है। ठीक, चाहत थी मेरे दिल की मेरे प्रियतम प्यारे, चाहत थी मेरे दिल की मेरे प्रियतम प्यारे कि तुम्हें दिल की दास्तां सुनाया करूं, मेरे रोने से अगर तुमको आए हंसी, मैं रो रो के तुमको पढ़ाया करूं। समझ रहे हो? बस आपको हंसते रहना है, आपको बेहतर तरीके से पढ़ते रहना है। प्राइवेट प्रतिरक्षा का अधिकार किससे संबंधित है? शरीर और संपत्ति से संबंधित है। कौन से सेक्शन में डिफाइन किया गया है? 97। ये बेसिक बेसिक से डिटेल्स हैं जो आपको बिल्कुल पता होना चाहिए। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 204 आपके सामने बोर्ड पे आ चुका है दोस्तों, फटाफट आंसर दीजिए, ऐसे काम नहीं बनेगा। लिखा हुआ है निम्नलिखित में से कौन से केस में अस्वस्थ मन, अनसाउंड माइंड, अनसाउंड माइंड बोले तो भैया क्या, विकृत चित्त पागल, आपका दिमाग खराब मतलब पागल हो गया, साउंड ठीक नहीं है, माइंड का साउंड ठीक नहीं है होने के लिए कौन सा केस है, इसको हम लोग पढ़ भी चुके हैं, बस केवल बदल क्या है। अरे बाबा बदल क्या है, फटाक से आंसर दीजिए। ए बी सी डी कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो काफी सारे लोग ए कह रहे हैं मैकनाटन, बिल्कुल सही जवाब है, A is the right option. McNaughton का जो केस है वो अनसाउंड माइंड, विकृत चित्त, पागलपन, इंसेन, ठीक है, विकृत चित्त, इंसेन, पागलपन से संबंधित है, बिल्कुल याद करके रख लो मैकनॉटन का बात। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 205, फटाक से आंसर दीजिए, फटाक से। कैसे भाई? फटाक से, बिल्कुल वक्त नहीं लगना चाहिए। देखो ये ऐसे सवाल हैं एक चैप्टर से संबंधित आप पढ़ चुके हो। निम्नलिखित में से किसका संबंध आत्मरक्षा के अधिकार से है? किसका संबंध जो है वो आत्मरक्षा के अधिकार से है? ठीक है, पहला है जयदेव बनाम स्टेट, महबूब शाह बनाम एम्परर, आर बनाम प्रिंस, और इनमें से कोई नहीं। फटाक से आंसर दीजिए, बहुत बेहतरीन से सवाल है। मैं देखता हूं जरा कि कितने सारे लोग हैं जो इन क्वेश्चंस के आंसर दे रहे हैं।
कितने सारे लोग हैं जो इन क्वेश्चन के आंसर दे रहे हैं भैया फटाक से, अरे वक्त नहीं, वक्त नहीं, आंसर आने शुरू हो चुके हैं, ढेर सारे लोग आंसर्स दे रहे हैं दोस्तों। ठीक, तो डी लोग बता रहे हैं, इनमें से कोई नहीं। अच्छा, जयदेव बनाम स्टेट, बनाम कौन सा स्टेट? पंजाब स्टेट ना, इसको एक लिख लीजिएगा, जयदेव बनाम पंजाब स्टेट का संबंध आत्मरक्षा से है, खूब पूछा जाता है, जयदेव बनाम पंजाब स्टेट। अच्छा, इसके साथ साथ मैं आपको एक चीज और बता दूं कि महबूब शाह बनाम एम्परर और आर बनाम प्रिंस, ये दोनों भी केस बहुत इंपॉर्टेंट हैं और इनमें से जिन भी बच्चों को पता हो कि ये दोनों केस किस केस किससे संबंधित हैं वो कमेंट करके मुझे बताइए। आपको यहां से इस क्वेश्चन से ये लेकर के जाना है कि ये दोनों के दोनों केस आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, आपको पता होना चाहिए दोनों केस किससे संबंधित है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 206 लिखा हुआ भारतीय दंड संहिता के निम्नलिखित में से कौन सी धारा विधि की भूल क्षम्य नहीं है। देखो एक सवाल पूछा जाता है, जब पूछा जाए तथ्य की भूल क्षम्य है, दूसरा पूछा जाता है विधि की भूल क्षम्य नहीं है। ठीक, कौन से सेक्शन के तहत? याद रखिएगा जब कभी विधि की भूल और तथ्य की भूल की बात होगी तो धारा 76 और 79 की बात होगी। किसकी बात होगी? 76 और 79 की बात होगी। अब आप देखिए आपके यहाँ पे 76 दिया ही नहीं गया है, दिया गया क्या? तो कौन सा ऑप्शन हो जाएगा? 79। दूसरी चीज याद रखिएगा कि जब कभी विधि की भूल बात होगी तो आपको लगाना है 79, जब कभी तथ्य की भूल की बात होगी तो आपको लगाना है 76। बहुत टेक्निकल चीज है, बस इसको आप इतना समझ लीजिए, आपके ढाई नंबर एकदम पक्के हैं। बोला जाए तथ्य की भूल, तथ्य की भूल को इंग्लिश में क्या बोलेंगे भैया? Mistake of fact. Mistake of fact, mistake of fact क्षम है, पार्डनेबल है। मिस्टेक ऑफ फैक्ट के लिए किसी तरीके का पनिशमेंट नहीं है। कौन से सेक्शन में डिफाइन है? 76। यहां पे लिखा गया है विधि की भूल, mistake of law, mistake of law, mistake of law जो है वो क्षम्य नहीं है, पार्डनेबल नहीं है, पनिशेबल है। कौन से सेक्शन में डिफाइन किया? 79। आगे बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आपके बोर्ड पे है क्वेश्चन नंबर 207। मैं देखना चाहता हूं कि पहला कोचिंग लखनऊ में कपूरथला के पास है, बिल्कुल कंचन तिवारी कोच। अच्छा कंचन तो अपने यहाँ के स्टूडेंट ही है। कंचन मजा आ रहा ना पढ़ने में? अजय बघेल जी कह रहे सर अगर दोनों सेक्शन दिए हों तो कौन सा सही होगा? अगर दोनों सेक्शंस दिए होंगे बेटा, दोनों सेक्शंस दिए होंगे 76 और 79, और बोलेगा विधि की भूल तो आपको 79 लगाना है, बोलेगा तथ्य की भूल तो आपको 76 लगाना है। बता तो दिया, क्लास में रहा करो भाई, क्लास में ही रहा करो, है ना। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं भाई।
नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा हुआ है 207 क्वेश्चन लिखा हुआ है कि या को एक बाघ उठा ले जाता है, या कोई व्यक्ति है, या कौन है, कोई व्यक्ति है या छोटा बच्चा है जिसको कोई बाघ जो है उठा ले जाता, बाघ बोले तो टाइगर, या जानते हुए कि संभाव्य है कि गोली लगने से या मर जाए, किंतु या का वध करने का आशय न रखते हुए और सद्भाव पूर्वक या के फायदे के आशय से का उस बाघ पर गोली चला देता है, का की गोली से या को मृत्यु कारित हो जाती है, का कौन सी चीज का दोषी है? आपके पास है चार ऑप्शन। केस को बहुत अच्छे तरीके से समझ लीजिएगा। का एक व्यक्ति है जिसको कोई बाघ उठा ले जाता है, ठीक, बाघ उठा करके ले जा रहा है, खा उसको देख रहा है, सॉरी या को, का उसको देख रहा है, क्या कर रहा है, देख रहा है, का ने उसको देखा, का उसको देख रहा है, और का के पास है एक गन, का सोचता है इसको बचाने के लिए, अब कैसे बचाए, बाघ के पास तो जा नहीं सकता, उसको भी टांग ले जाएगा, खूंखार जानवर होता है, कुत्ता थोड़ी है। तो क्या किया उसने, गोली शॉट किया, मारा। अब क्योंकि भैया पुलिस या आर्मी की ट्रेनिंग थोड़ी ना लेके आया है, तो हो सकता है तो उसने मारा, उसको पता है कि गोली जो है उस व्यक्ति को भी ले लग सकती है जिसको बाघ मुंह में दबा के भागा जा रहा है, और वही हुआ, उसको गोली लग गई, व्यक्ति मर गया। जब पोस्टमार्टम रिपोर्ट हुई, पता चला कि बाघ के काटने से व्यक्ति की मृत्यु नहीं हुई है बल्कि गोली से हुई है। तो क्या जिस व्यक्ति ने गोली मारी उसने कोई अपराध किया? क्या उसके घर वाले, बाघ जिसको उठा ले जा रहा था उसके घर वाले गोली मारने वाले घर वाले के ऊपर किसी तरीके का आक्षेप करेंगे? क्या है बताइए जरा, क्या उसने कोई अपराध किया? और कौन सा अपराध किया? हत्या का अपराध किया, आपराधिक मानववध जो हत्या नहीं उसका अपराध किया, काजिंग डेथ बाई एक्सीडेंट दुर्घटना या दुर्भाग्य कारित किया, या नो ऑफेंस कोई अपराध नहीं किया है। तो काफी सारे लोग डी आंसर बता रहे हैं, कुछ लोग बी आंसर बता रहे हैं कि भैया बी मतलब आपराधिक मानववध। तो याद रखिएगा दोस्तों कि अगर कभी दुर्घटना दुर्भाग्य से, या एक चीज बहुत ध्यान से समझिएगा, किसी व्यक्ति की, किसी व्यक्ति के सम्मत से किया गया कार्य, किसी व्यक्ति के सम्मत से किया गया कार्य, देखो 87 किस चीज के बारे में बात करता है, 87, 88 और 89 ये है सहमत, सम्मत का मतलब कंसेंट, सहमति से किया गया कार्य। 86, 87 और 88 ये है सम्मत या है सहमति से किया गया कार्य। और धारा 92 बहुत इंपॉर्टेंट है, ये है बिना सहमति के किया गया कार्य। बहुत ध्यान से समझिएगा दोस्तों। 87 कहती है कि किसी व्यक्ति के सहमत से किया गया कार्य अपराध नहीं है, और 88 कहती है किसी व्यक्ति के सहमति से उसके फायदे के लिए किया गया कार्य अपराध नहीं है। और 89 कहते हैं अगर कोई छोटा बच्चा है तो उसके पेरेंट्स से सहमति लेके, या कोई पागल है तो उसके गार्जियन से सहमति लेकर के किया गया कार्य अपराध नहीं। बहुत ध्यान से समझिएगा, 87 में कौन सी चीजें आती हैं? 87 में आती है स्पोर्ट्स वाली चीजें, स्पोर्ट्स वाली चीजें। जैसे स्पोर्ट्स में सहमति से आदमी रिंग में आया बॉक्सिंग करने के लिए, नाक टूट गई, क्या कोई अपराध कारित किया, कोई क्राइम हुआ? नहीं।
सहमति से फायदे के लिए, किसी व्यक्ति को फोड़ा हो गया, ऑपरेशन कराने डॉक्टर के पास आया, ऑपरेशन क्यों कराना है? फायदे के लिए। किसके लिए भैया? फायदे के लिए। तो अगर सहमति से फायदे के लिए, जब कभी भी डॉक्टर ऑपरेट करता है तो देखो फॉर्म पे साइन कराता है, कहेगा भैया घर वाले कहाँ गए, साइन करें यहाँ पे आके कि किसी तरीके की कैजुअलिटी हो जाएगी तो हम जिम्मेदार नहीं। इसका मतलब है कि सहमति से अगर आप कोई कार्य करते हो फायदे के लिए तो वो भी अपराध नहीं है। अब आप हॉस्पिटल में मर गए, डेथ हो गई, तो क्या कोई अपराध हुआ? नहीं होगा। 89 क्या कहता है कि कोई बच्चा है तो बच्चा खुद सहमति नहीं दे सकता क्योंकि अभी छोटा है, माइनर है, तो उसके पेरेंट्स उसके फायदे के लिए सहमति दे सकते हैं और उसके बाद उसके द्वारा किया गया कृत्य अपराध नहीं है। अच्छा, 89 में पूछा जाता है, खूब पूछा जाता है कि एक प्रिंसिपल है जो कि बच्चों को अच्छा करने के लिए, बच्चों को सुधारने के लिए बच्चों को थोड़ी सी सजा देता है। अगर कभी भी टीचर ने थोड़ी बहुत ज्यादा सजा नहीं कि कान उखाड़ लिया, आंखें फोड़ दी, छोटी मोटी अगर सजा कोई प्रिंसिपल देता है या फिर पेरेंट्स अपने बच्चों को देते हैं उनको सुधारने के लिए, तो 89 के तहत उनके ऊपर कोई अपराध नहीं होगा। बच्चा चला जाए पुलिस स्टेशन या कोर्ट कि पापा ने देखो मुझे इस तरीके से मारा, ये रही वीडियो, तो क्या पापा के ऊपर या फिर टीचर्स के ऊपर किसी तरीके का क्राइम लगेगा? बिल्कुल नहीं लगेगा। 87, 89 जो है उनको इस तरीके के क्राइमल लाइबिलिटी से बचाती है। हम बात करते हैं धारा 92 का, जिसका संबंध इस क्वेश्चन से है दोस्तों। धारा 92 कहती है किसी व्यक्ति के सम्मति के बिना किया गया कार्य, लेकिन सद्भावपूर्वक, जैसे कोई फ्यूरियस कुत्ता है, एकदम कटकना कुत्ता, you know, और किसी व्यक्ति को एकदम दौड़ाए हुए है, अगर वो कुत्ता किसी व्यक्ति को एकदम दौड़ाए हुए आदमी भाग रहा है, किसी व्यक्ति ने देखा, वो आपकी हेल्प करना चाहता है, क्योंकि अगर कुत्ते ने काटा तो हाइड्रोफोबिया होगी, पता नहीं कितने इंजेक्शन लगाने पड़ेंगे, किसी को कुछ आइडिया नहीं है। उसने क्या किया, एक पत्थर उठाया मारने के लिए कि कुत्ते को लग जाए, कुत्ता भाग जाए, लेकिन दुर्भाग्य ये हुआ कि भैया पत्थर कुत्ते को ना लगकर उस व्यक्ति को लग गई, व्यक्ति वहीं पे गिर गया, बेहोश हो गया, उसको घोर आपातकारित हो गई। अब बताइए दोस्तों, क्या उस, उसने व्यक्ति ने कुछ गलत काम किया है, अपराध किया है? नहीं। इसी तरीके से ये वाला क्वेश्चन भी है, बाघ किसी व्यक्ति को उठा ले जा रहा है, अब वो व्यक्ति इस कंडीशन में ही नहीं है कि सहमति दे पाए और उसके फायदे के लिए काम किया, कुछ गड़बड़ हो गया तो अपराध नहीं है। कोई व्यक्ति है जिसका एक्सीडेंट हो गया है, क्या हो गया, एक्सीडेंट हो गया है, बहुत बुरा, होश में ही नहीं है, आपने उसके माउथ टू माउथ रेस्पिरेशन, एकदम माउथ टू माउथ रेस्पिरेशन दे रहे हो, ठीक, या चेस्ट पंप कर रहे हो, किसी तरह उसकी हेल्प कर रहे हो ताकि वो बच, बच जाए, लेकिन वो नहीं बच पाए, आपने क्या किसी तरीके का अपराध किया है? नहीं अपराध किया है। इस बात, ये बात समझ में आ रही चीजें, ठीक। तो ये 92 के तहत अपराध से बचाता है, ठीक। पता लगे कभी भी एक्सीडेंट में मान लो आपने किसी की सहयोग की, मदद की, और एक लोग आकर कहेंगे कि देखो इन्होंने उल्टा फूंक दिया इसलिए मर गया, ठीक, ऐसा कई बार हो भी सकता है। तो अगर आपके ऊपर किसी तरीके का चार्ज बनेगा तो आप किसी भी तरीके के क्राइमिनल लायबिलिटी से अपने आप को बचा सकते हैं 92 के तहत। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 208, बेहतरीन सा सवाल है। जितने भी लोग लाइव है सारे लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप लोग सेशन को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए दोस्तों तक। बेहतरीन तरीके से हम लोग आईपीसी को पढ़ेंगे और सारे के सारे क्वेश्चंस को कवर करेंगे। क्वेश्चन लिखा हुआ है, निम्न पर विचार कीजिए। पहला, मैक्सियम, एक प्रोवर्ब है एक्टस मी इनविटो, छोड़ो हिंदी में पढ़ते हैं। लिखा है मेरे द्वारा मेरी इच्छा के विरुद्ध किया गया कार्य मेरा नहीं है। अगर आपने मेरे द्वारा कार्य किया गया लेकिन मेरी इच्छा के विरुद्ध किया गया कोई कार्य है तो मेरा नहीं है। यह सिद्धांत ने भारतीय दंड संहिता की धारा चौरानबे में स्थान रखता है। देखो धारा चौरानबे बहुत इंपॉर्टेंट, आपको बताना स्थान रखता है कि नहीं रखता। जैसे फॉर एग्जांपल बहुत ध्यान से समझना, आपको पता चला एक गुंडों और एक गुंडों और डकैतों की टोली आई, एक कुम्हार को या फिर एक लोहार को, जो हथौड़ा चलाता ना, लोहा पीटता, उसको पकड़ा, कह रहे चल भाई तू इस ताले को तोड़ दे वरना मैं तुम्हें अभी के अभी मार दूंगा। और वो व्यक्ति उस लोहार, लोहार ने, उस ब्लैक स्मिथ ने ताले को तोड़ दिया क्योंकि वो नहीं मरना चाहता था। तो क्या उस व्यक्ति ने उस ये, ये जो कार्य किया गया ये उस व्यक्ति द्वारा कार्य किया गया या उस व्यक्ति का कार्य नहीं माना जाएगा? ये बताती है धारा 94। तो बिल्कुल सही बात है, उस व्यक्ति का कार्य नहीं माना जाएगा, उसके ऊपर किसी भी तरीके का क्रिमिनल लायबिलिटी नहीं मानी जाएगी, 94 बताता है, तो बिल्कुल सही है। दूसरा क्या आ गया, विधि तुच्छ कार्यों पर ध्यान नहीं देती है। विधि जो है वो तुच्छ कार्यों पर ध्यान नहीं देती है, मतलब छोटे मोटे अपराधों पर ध्यान नहीं देती। जैसे मैंने तुम्हारे ऊपर थूक दिया तो हमें गाली दे रहे थे, मैंने तुम्हारे ऊपर थूक दिया, ठीक, तो ये बहुत छोटा क्राइम है, इसके लिए किसी तरीके का सजा का प्रावधान नहीं। लेकिन वही, वही चीज आप बहुत एक किसी पब्लिक फिगर को किसी मीटिंग में या बहुत रेपुटेटेड जगह पे कर दो तो मानहानि का केस लग जाता है, ठीक, क्षति हुई किसकी, मान की। तो एक चीज याद रखिएगा कि अगर कोई बहुत ही तुच्छ कार्य है, जैसे दोस्त लोग चलते हैं, किसी ने किसी को गाली दे दी छोटी सी, दिल्ली में तो हर स्टेटमेंट में गाली, स्टेटमेंट कभी पूरा ही नहीं होता, गाली इज नॉट ए गाली, गाली बिकम ए डेकोरेशन, है ना। लोग कहते हैं, एक हमारे मित्र थे, उन्होंने गाली दी, बहुत सज्जन आदमी थे, कह रहे तब ये बता तुमने गाली क्यों दी? कह रहे हम पुलिस में हैं, हमको ट्रेनिंग मिली गाली देने की। सज्जन चुप हो गए, उन्होंने कहा सच में ट्रेनिंग मिलती होगी गाली देने की। तो पुलिस में होने के कई सारे फायदे हैं, उनको क्या पता अंदर ट्रेनिंग क्या होती है, सब कुछ तो बंद रहता है, है बात कि नहीं। तो ऐसी चीज भी होती है। तो तुच्छ विधि कार्य करने के लिए अपराध नहीं है, कोई भी छोटी मोटी अगर आपने कार्य किया है तो अपराध नहीं है, वो 95 के तहत सही बताया गया है। तो इस तरीके से दोनों ऑप्शन हमारे सही होंगे, पहला और दूसरा दोनों सही है। C is the right option, C बिल्कुल सही जवाब है दोस्तों। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 209 आपके सामने आ चुका है, बेहतरीन सा सवाल है, खूब पूछा जाता है, बस आपको क्वेश्चन समझ के आंसर देना है। का कुल्हाड़ी से काम कर रहा था, कुल्हाड़ी बोले तो हैचेट, आक्स का जो है वो कुल्हाड़ी से काम कर रहा था। कुल्हाड़ी का फल, फल बोले तो लोहा वाला पोर्शन, हेड, जिससे जिसमें जो कुल्हाड़ी में एक होता है लकड़ी वाला पोर्शन, एक होता है लोहा वाला पोर्शन। तो फल को बोलते हैं लोहा वाला पोर्शन हेड, उछल जाता है और निकट खड़ा हुआ व्यक्ति उससे मारा जाता है, ठीक। अब कुल्हाड़ी का लोहा वाला पोर्शन निकला और किसी व्यक्ति के ऊपर गिरा तो ज़ाहिर सी बात है मारा जाएगा, ठीक। का दोषी है कौन सी चीज का? पहला हत्या का दोषी है, आपराधिक मानववध जो हत्या नहीं है उसका दोषी है, गंभीर अपराध का या कोई अपराध नहीं। फटाफट आंसर दे डालिए। और सबसे पहले अजय बघेल ने दिया है, प्रिया यादव हैं, आदर्श हैं, एग्जाम हैं, एग्जाम रिजल्ट हैं, आनिया और सोनिया यादव हैं, एग्जाम है, प्री प्रिंसी हैं, पूजा है, सुधीर श्रीवास्तव हैं, ठीक। सभी लोग डी आंसर दे रहे हैं, बहुत बेहतरीन। रविकांत है, प्रिया है, कीकू है एंड रोशनी है, बहुत सारे लोग हैं। तो सारे लोग बता रहे हैं कोई अपराध नहीं हुआ, बिल्कुल सही बात है। अब ध्यान रखिएगा धारा 80, सेक्शन 80 बताता है एक्सीडेंट। क्या बताता है? एक्सीडेंट, दुर्घटना या दुर्भाग्य से अगर कोई कार्य हो जाए, दुर्घटना या दुर्भाग्य से अगर कोई कार्य हो जाए तो वो अपराध नहीं होता है। धारा 80 बताती है, बिल्कुल याद करके रखो। लेकिन इसमें एक चीज बहुत ध्यान से रखिएगा। अब यहाँ पे देखिए, लकड़हारे वाला हम जरा एग्जांपल देते हैं। तीन केसेस को समझिए, तीन केसेस को बहुत अच्छे तरीके से समझिए। पहली चीज ये है कि एक व्यक्ति जो है जो लकड़ी काट रहा है, कहां पे लकड़ी काट रहा है? रोड पर, ठीक। दूसरा व्यक्ति लकड़ी काट रहा है, रोड पे लकड़ी काट रहा है बिना किसी चेतावनी के, और लकड़ी का फल गिरा, किसी व्यक्ति की मृत्यु हो गई, बताना अपराध हुआ कि नहीं। यहाँ पे एक व्यक्ति लकड़ी काट रहा है रोड पे, यहाँ पे भी रोड पे लकड़ी काट रहा है, लेकिन यहाँ पे उसने चेतावनी दी, चेतावनी दी, जैसे बोर्ड लगा दिया गया। आपने अक्सर देखा होगा कि जब कभी रोड का कार्य प्रगति पे होता लिखा था, यहाँ पर रोड का कार्य प्रगति पर है, सावधान, कृपया धीरे चले, या डिवाइडर का उपयोग करें, या गहरी सीवर का कार्य प्रगति पर है, इस तरीके के चेतावनी बोर्ड लगाए जाते हैं। तो दूसरे केस में वो लकड़ी काट रहा है, लकड़ी काट रहा है, उसने क्या किया, चेतावनी का बोर्ड लगा दिया है रोड पे ही। तीसरा कंडीशन है जंगल में लकड़ी काट रहा है, जंगल में लकड़ी काट रहा है, तो तीनों कंडीशन में फल गिरे। ये है दोस्तों आपकी पहली कंडीशन, ये है आपकी कंडीशन नंबर वन, जिसमें चेतावनी बिना किसी चेतावनी के उसने काम किया, जिसमें उसने चेतावनी दी है और इसमें उपेक्षा अपेक्षा ही नहीं की जा रही है कि किसी व्यक्ति की प्रेजेंस होंगी, चेतावनी की जरूरत ही नहीं है। दोनों ही केस में व्यक्ति मर गया है, इसमें भी मरा है, इसमें भी मरा है, इसमें भी मरा है। आपको बताना है कि कौन से केस में अपराध हुआ है, क्या किसी में हुआ है क्या? देखा, पहले में क्राइम हुआ है, दूसरे में नो क्राइम, तीसरे में नो क्राइम। पहले में बिना चेतावनी के तो बिल्कुल सही बात, पहले में क्राइम हो गया है, पहले में क्राइम हो गया है, इसमें कोई क्राइम नहीं हुआ है और इसमें भी कोई क्राइम नहीं हुआ है। तो ध्यान रखिएगा, अगर क्वेश्चन थोड़ा सा बढ़ाएगा तो इस तरीके से टफ बना सकता है। क्वेश्चन नंबर है 210, 210। इस चीज को जरा देखते हैं क्या पूछा है क्वेश्चन में। बोला गया है कि आर बनाम मैकनाटन का वाद विकृत चित्ता का एक बचाव किससे संबंधित है। तो मैकनाटन तो पता ही है, जैसे मैकनाटन आ जाए, एमसी नॉटन, मैकनाटन, तो समझ लो पागलपन विकृत चित्ता से संबंधित, बिल्कुल सही है। गोविंदा, आर बनाम जो गोविंदा है का सामान्य आशय से संबंधित है क्या, अब आपको बताना है। तो पहला वाला ऑप्शन तो बिल्कुल सही है, दूसरा वाला आपका सही है कि नहीं, आप फटाफट देख करके जरा ऑप्शन लगाइए, बताइए इसमें से कौन सा सही होगा। ए बता रहे बच्चे, first is true second is false. देखो आर बनाम गोविंदा किससे संबंधित है? आर बनाम गोविंदा आपराधिक मानववध और हत्या में अंतर से संबंधित है, मतलब 299 और 300 में डिफरेंस, क्या डिफरेंस से संबंधित है। और यहाँ पे उन्होंने क्या बताया है, सामान्य आशय बताया है, तो सामान्य आशय से संबंधित नहीं है। तो दूसरा हो गया गलत, पहला हो गया सही, ए बिल्कुल सही जवाब, ठीक, A will be the right option. Both right बोला रही सोनिया, नहीं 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 नहीं, मयंक चौधरी सर कह रहे प्रिया यादव कह रहे सर 81 समझा दीजिए प्लीज। देखो सेक्शन 81 वैसे अभी आएगा, लेकिन मैं आपको थोड़ा सा समझा देता हूं क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है। 81 सेक्शन क्या कहता है? 81 बोले तो एक तरफ खाई, याद रखिएगा, एक तरफ कुआं दूसरी तरफ खाई, ठीक, एक तरफ कुआं है और दूसरी तरफ क्या है, खाई है। मतलब यह है कि आप बहुत ध्यान से समझने की कोशिश करिए, बहुत ध्यान से समझने की कोशिश करिए। मैंने मान लिया कि आप जो है रहते हैं गांव में जिसका नाम है रामपुर, रामपुर सोले वाला याद होगा, उसमें ढेर सारे घर बने हुए हैं, ढेर सारे घर बने हुए हैं, देखो, ठीक, ये है बसंती का घर। किसका घर है भैया? ये बसंती का घर है, है ना। और इस घर में लग गई है आग, ऐसे देखो लपटे निकल रही, इस आग लग रही। अब लोग आए, अब देखो अगर इस घर में आग लगी है तो सारे घरों को ये आग पकड़ेगी। लोगों ने क्या किया, बसंती के घर को गिरा दिया, ठीक, क्यों गिरा दिया? ताकि आग जो है इस तरफ जो बढ़ रही है वो इधर आगे ना बढ़े। तो अब लोगों ने बसंती के घर गिरा दिया तो बसंती का तो नुकसान हो गया, होगा कि नहीं हुआ? बिल्कुल हुआ। तो अगर बसंती के घर ना गिराते तो इनका भी घर जलता, इनका भी घर जलता, इनका भी घर जलता। इसका मतलब होता है कि एक तरफ कुआं दूसरी तरफ खाई, जब दो डेंजरस सिचुएशन हो, जब दो खतरनाक सिचुएशन हो तो कम खतरनाक सिचुएशन को चुन लो तो अपराध नहीं माना जाएगा। इतनी सिंपल सी बात है, है ना। और जैसे मान लो कि आप एक से नाव चला रहे हो, आप एक नाव के साथ गए हो, सामने आपको पता चला अचानक कि कुछ बर्फ पड़ी हुई, जैसे टाइटेनिक में हुआ था, याद करना। और आप इधर एक छोटी नाव आ रही जिसमें दस लोग हैं, इधर भी एक नाव आ रही जिसमें दो लोग हैं। आपने दो वाले की तरफ मोड़ दिया इसलिए कि अगर मरेंगे तो दो मरेंगे और इधर मोड़ेंगे तो दस मरेंगे, और तुम्हारे खुद के नाव में जो सामने टकराओगे उसमें दो सौ आदमी हैं, तो अगर दो व्यक्ति मर भी जाते हैं तो आपने लेस डेंजरस सिचुएशन चूज किया। तो इक्यासी के तहत आपने क्या किया, आवश्यकता नेसेसिटी को ध्यान में रखते हुए कोई अपराध नहीं किया है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर दो सौ ग्यारह की तरफ। बहुत बेहतरीन से सवाल है। सर कोचिंग कब ओपन हो रही है? बस शालिनी जल्दी ओपन हो रही है, पूरी तरीके से कमर कस लीजिए, तैयारी कर लीजिए, जल्दी ही ऑफलाइन में आपको कंप्लीट कोर्स के साथ मिलेंगे Warriors Adda की पूरी टीम। ठीक, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। बहुत बेहतरीन से सवाल है, क्वेश्चन नंबर दो सौ ग्यारह दोस्तों आपके सामने। अच्छा, सोनिया पूछ रहे हैं कि सर डेडली केस किससे संबंधित है? देखिए डेडली केस संबंधित है, आप अपनी रक्षा करने के लिए, ठीक, आप अपनी खुद की रक्षा करने के लिए किसी सामने वाले की हत्या नहीं कर सकते, इस चीज को याद रखिएगा। तो डेडली वाला जो केस था उसमें यह था कि ये लोग एक नाव में गए हुए थे घूमने के लिए, बोट में, और क्या हुआ, इनकी बोट खराब हो गई, किसी आइसबर्ग से लड़ गई, बोट खराब हो गई। तो उन्होंने बोट में एक लाइफ सेविंग छोटी बोट्स रखते हैं, तो छोटी बोट को उन्होंने उस लोग सवार हुए उसमें और घूम रहे थे, किनारे, समुद्र के किनारे आने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन उसमें काफी समय बीत गया, खाना इनके पास कुछ था नहीं। तो वहां पे एक कैबिन बॉय था उसी बोट में छोटा सा, तो उन्होंने सोचा कि कैबिन बॉय को मार देते हैं और इसके फ्लेश, इसकी बॉडी को हम लोग खाते रहेंगे, फिर आराम से हो सकता सर्वाइव कर पाए। तो उसके बाद हुआ ये कि कैबिन बॉय को मार दिया उन्होंने, मार के वो लोग खाने लगे। उसके बाद पांच दिन बाद वहां से एक बड़ी सी जहाज पास हो रही थी, जिससे उन लोगों ने हेल्प मांगी, जहाज ने उनको हेल्प किया, हेल्प की मदद से वो समुद्र के किनारे आ गए। जब समुद्र के किनारे आए तो उनको पता, उनके ऊपर केस चलाया गया, केस चलाया गया तो उन्होंने सहारा लिया कि देखो भाई, हमने अपनी रक्षा करने के लिए कैबिन बॉय को मारा है, डेडली और स्टीफन वाला केस। तो सुप्रीम कोर्ट ने ये बताया, निर्णय दिया कि आप अपनी रक्षा करने के लिए किसी को मार नहीं सकते। तो इस तरीके से उनको इसमें सहायता नहीं मिली थी, उनके द्वारा किया गया कार्य अपराध की श्रेणी में आया था, क्षम नहीं हुआ था।
211 लिखा हुआ है, का एक भिखारी को पर्याप्त खाद्य पदार्थ होने के बावजूद भोजन नहीं देता है। का कोई व्यक्ति है लालची आदमी, समझ रहे हो? का एक लालची, अच्छा घर पे ऐसे बच्चों को शिक्षा दी जाती है कि आपके घर पे अगर कोई व्यक्ति आए तो उसको भोजन और पानी जरूर कराना है। का कोई एक आदमी है सब बिजनेसमैन, यू नो, एक भिखारी को पर्याप्त खाद्य पदार्थ है, भगवान का दिया हुआ सब कुछ है, लेकिन उसको भोजन नहीं कराता, जिसके कारण उसकी मृत्यु हो जाती है, तो क्या किस चीज का दोषी आपको बताना है। तो देखो भैया, मोरली तो वो दोषी होगा, क्योंकि घर पे मोरल स्टोरी सुनाई जाती है, है ना, नैतिक कहानियां सुनाई जाती हैं। लीगली क्या वो किसी तरीके का दोषी है कि नहीं, इस चीज को समझना है। जो भी मित्र दोस्त यार हमारे लाइव है ना, लाइक शेयर ठोक दो यार, कम से कम हाफ सेंचुरी तो होनी चाहिए, उससे कम में देखो ऐसे मजा नहीं आने वाला है। जब तक लाइक शेयर होते हैं ना, फिर एकदम फंटास मजा आता है कि हाँ आप कुछ तगड़े से चल रहा है। तो फटाफट लाइक कर दीजिए, क्योंकि नेक्स्ट क्वेश्चन हम तभी करेंगे जब 50 प्लस हो जाएंगे। फटाफट फटाफट फटाफट, कमान भाई, इतना तो कम से कम हम आपसे एक्सपेक्ट करते हैं। मुझे पक्का पता है कि मेरे बच्चे मुझे कभी निराश नहीं करते हैं। ठीक है, तो आपको बताना है कि क्या उसने क्या कर दिया, मृत्यु हो गई, तो भिखारी की मृत्यु हो गई, तो वो जो व्यक्ति है, वो जो बच्चा है, वो किसका, जिस व्यक्ति ने भीख नहीं दिया, वो कौन से अपराध का दोषी है? अपराध के, किसी भी अपराध का दोषी नहीं है, हत्या के लिए, हत्या के प्रयत्न के लिए, हत्या के लिए, या फिर आपराधिक मानवबद्ध जो हत्या नहीं है उसके लिए अपराध का दोषी। फटाफट आंसर दीजिए भाई, फटाफट फटाफट फटाफट। सारे लोग बी बता रहे हैं, बी बोले तो किस चीज के बारे में, हत्या के प्रयास के लिए दोषी है। तो भैया यहाँ पे नो ऑफेंस, किसी तरीके का कोई अपराध नहीं। बहुत ध्यान से समझना। देखिए आप दरोगा बनोगे, पैसा आप अपने लिए कमाओगे, किसी को दे देते हो खुशी से अलग बात है, लेकिन कोई भिखारी बन के कुछ भी बन करके आए, कहो मुझे दो और नहीं दोगे और मुझे कुछ हो गया तो तुम्हें जेल पहुंच जाओगे, तो ये बिल्कुल निराधार बात है, ऐसा बिल्कुल नहीं होता है। कानूनी तौर पर आप किसी भी व्यक्ति को खिलाने के लिए लाइबल नहीं है। आपके ऊपर जो लोग आश्रित हैं, भिखारी आपके ऊपर आश्रित होता है क्या? आपके ऊपर जो लोग आश्रित हैं, आप उनके लिए, आपका बच्चा, आपके मम्मी पापा, उनके आप बेसिक चीजों की व्यवस्था करने के लिए आप जो है लाइबल हैं, और भिखारियों के लिए नहीं। तो अगर आप उनको, ये तो आपकी मर्जी है, मन कहे दो मन कहे मत दो, देना अच्छा माना जाता है, मोरल जिम्मेदारी हो सकती है, लेकिन विधिक कानूनी कोई जिम्मेदारी नहीं होती, इसलिए कोई अपराध नहीं होगा। आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 212 की। देखिए हम लोग कितने बेहतरीन स्पीड से आगे बढ़े जा रहे हैं दोस्तों, इसको बोलते हैं पढ़ाई। मैंने आपको हजार बार बोला, सतत प्रयास हरदम आपको सफल बनाता है। आप लगातार प्रयास करते रहिए, लगातार पढ़ते रहिए, आपको खुद नहीं पता चलेगा कि आप अपनी पढ़ाई में, अपनी सफलता में कितने आगे चले जाओगे। सफल इस सफलता इस बात से बिल्कुल मापी नहीं जाती कि सब कुछ उसी तरीके से होगा जैसा आपने सोचा था। आपको जितना रास्ता दिख रहा है, आप आज कल परसों को तो मैनेज कर सकते हो, उतना पढ़ो, आगे कितना पढ़ना आपको खुद ब खुद पता चल जाएगा। ठीक है, तो 212 के के बारे में बात करता है, सहमत से कार्य क्षति को क्षति नहीं कहते हैं। अगर कोई व्यक्ति सहमत है और सहमत से कोई क्षति कारित हो गया तो उसको क्षति नहीं कहते हैं। याद करिए स्पोर्ट्स वाली, कोई व्यक्ति मुक्केबाजी कर रहा है, जम्बी बंचिंग कर रहा है, इसको क्षति नहीं कहते हैं। भारतीय दंड संहिता के कौन से धारा में है? 87, 90, 92 उपरोक्त में से कोई नहीं। फटाफट बताइए आंसर, फटाफट। सम्मत से किया गया कार्य जो है 87 बिल्कुल सही जवाब है दोस्तों, तो ए बिल्कुल सही जवाब है। अगर कोई स्पोर्ट्स वाला पूछ लिया जाए, स्पोर्ट्स वाला, तो इसी में आएगा कि एक व्यक्ति क्रिकेट खेल रहा था, एक बॉल लगी उसके ऊपर मूर्छित हो गया, कौन से तहत के अपराध नहीं होगा? तो इसी के 87 के तहत अपराध नहीं होगा। एक व्यक्ति बॉक्सिंग कर रहा है, मूर्छित हो गया, मर गया, कौन से धारा के तहत अपराध नहीं हो गया? 87 के तहत नहीं हो गया। एक व्यक्ति जो है जम्बी बंचिंग कर रहा है, ठीक, तो 87 के तहत अपराध नहीं होगा। इसके आगे आगे लिख लो 88, 88 में क्या है, कोई डॉक्टर है, कोई सर्जन है, वो किसी तरीके के कोई फायदे के लिए काम कर रहे हैं और कुछ गड़बड़ हो जाए, ठीक, मर जाए कोई व्यक्ति, किसी का कोई अंग खराब हो जाए तो अपराध नहीं होगा 88 के तहत। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 212, 213। <clears throat> तो कितना मजे से तैयारी चल रही है, मतलब एकदम भौकाल है, ठीक है। कुश्ती में भी बिल्कुल सही बात है। देखो कुकू जो है, कुकू टीवी बहुत बेहतरीन तरीके से कमेंट लेकर के आ गया है। कुश्ती में भी क्या, अगर किसी व्यक्ति को चोट लग जाए तो तिरासी के तहत, सॉरी सत्तासी के तहत अपराध से मुक्ति मिलेगी? तो बिल्कुल मिलेगी। क्वेश्चन नंबर 212, 213 हमारे सामने दोस्तों क्या है, लिखा हुआ है कि कोई बात अपराध नहीं है जो ऐसे व्यक्ति द्वारा की जाती है जो उसके करते समय चित्त विकृत के कारण उसकी प्रकृति जानने में असमर्थ है। तो कोई व्यक्ति पागल है, कोई पगलवा है, तो कुछ भी करेगा, क्या ही मतलब है, कौन सी सजा मिलेगी, कौन सी धारा इससे इसके बारे में बात करती है, चौरासी, तो सही चीज है। दूसरा बताया गया है कि तथ्य की भूल एक अच्छा बचाव है, विधि की भूल अच्छा बचाव नहीं है। अब फटाफट आंसर दीजिए। अच्छा दोनों, पहला तो आपको देखना है क्या दोनों स्टेटमेंट सही है कि नहीं सही है, फिर बताना है क्या उसका सही स्पष्टीकरण है कि नहीं स्पष्टीकरण है, ठीक। तथ्य की भूल, विधि की भूल कौन से सेक्शन में बताया गया है, 76, 79 में बताया गया है, ठीक। इसको मैंने आपको बता दिया, डिटेल बता दी। अब आप आंसर बताओ। ए बता रहे हैं सर, बहुत सही है, सही एक्सप्लेनेशन है। एक्सप्लेनेशन कहाँ सही है यार, ये चौरासी के बारे में बात कर रहा है, ये छिहत्तर और उनहत्तर के बारे में बात कर रहा है, सही एक्सप्लेनेशन तो नहीं है। बोथ राइट है, ये बात तो सही है, बोथ आर राइट, पहला और दूसरा दोनों सही है। देखो याद रखिएगा, पहला और दूसरा दोनों सही है, लेकिन आर ए का सही स्पष्टीकरण नहीं है। इसके ऑप्शन इस क्वेश्चन को टफ बना देते हैं। याद रखिएगा, तथ्य का भूल, तथ्य की भूल क्षम्य है, विधि की भूल क्षम्य नहीं है, ये अलग सेक्शन है। और ऊपर वाला बताया कि कोई पागल व्यक्ति है, कोई कार्य कर देता है तो उसका क्षम्य है, अलग सेक्शन है। और दोनों एक दूसरे का स्पष्टीकरण बिल्कुल नहीं है, तो दोनों सही तो हैं लेकिन स्पष्टीकरण नहीं है, इसलिए बी आपका बिल्कुल सही जवाब होगा, ए सही जवाब नहीं होगा। दोस्तों क्वेश्चन नंबर 214, देखते हैं क्या बोलता है क्वेश्चन नंबर 214, खूब इंपॉर्टेंट है। लिखा भारतीय दंड संहिता की कौन सी धारा स्वैच्छिक मदिरापान, अपनी इच्छा से लिया गया मदिरापान से संबंधित है? तो पिचासी, चौरासी, पचासी, छियासी, सत्तासी फटाक से बता डालो। अरे भौकाल का क्या मतलब होता है? अच्छा चौरासी सारे बच्चे बता रहे हैं, चौरासी तो पागल होता बेटा। स्वैच्छिक मदिरापान देखो पिचासी और छियासी होता है, ये होता है अनैच्छिक, ये होता है स्वैच्छिक। आंसर होगा आपका कितना? सी वाला। अच्छा ये है 215, क्वेश्चन नंबर 215। 215 क्वेश्चन क्या है? आप देखो जितने भी क्वेश्चंस आपको करवाए गए, क्वेश्चन नंबर 215 तक हो गए, मतलब लगभग सवा दो सौ क्वेश्चंस आप लोग कर चुके हो, ठीक है। तो इन क्वेश्चंस को आप क्या करना है, आपको रिवाइज करते रहना है, एक दो बार देख जरूर लेना। का एक पुलिस ऑफिसर है जो कि आपका फ्यूचर है, समझ रहे हो? का मतलब आप एक पुलिस ऑफिसर, आपका फ्यूचर है, वारंट के बिना या को जिसने हत्या की है पकड़ लेता, क्या का ने कोई अपराध किया है? बताओ फटाफट। बिना वारंट के पकड़ लिया लेकिन हत्या जरूर की है, इस चीज का प्रूफ है। सीआरपीसी में इस चीज को डिफाइन किया गया है कि किसी व्यक्ति को कब गिरफ्तारी की जा सकती है। वारंट के साथ गिरफ्तारी, बिना वारंट के सम्मन के साथ गिरफ्तारी, साधारण व्यक्ति के द्वारा गिरफ्तारी, इसको बहुत अच्छे तरीके से डिफाइन किया गया। तो जब हम लोग सीआरपीसी पढ़ेंगे तो इस वाले क्वेश्चन को बहुत अच्छे तरीके से डिफाइन होगा कि कौन कौन सेक्शन के तहत हमें अधिकार है कि हम वारंट के साथ और बिना वारंट के साथ किसी व्यक्ति को गिरफ्तार कर सकते हैं। अगर आप साधारण व्यक्ति हैं, किसी पुलिस में नहीं है, क्या आपको भी अधिकार है कि किसी व्यक्ति को आप गिरफ्तार कर सकते हैं? तो इन सारी चीजों का चर्चा करेंगे आईपीसी की खत्म होने के बाद, जैसे हम लोग शुरुआत करेंगे सीआरपीसी की। तो काफी सारे बच्चे डी आंसर बता रहे हैं, कोई अपराध नहीं किया। बिल्कुल सही जवाब है दोस्तों कि कोई भी पुलिस ऑफिसर जिसके सामने अपराध हो रहा है तो उसको किसी वारंट की जरूरत नहीं है, वो बिना किसी वारंट के लोगों को गिरफ्तार कर सकता है। किसी पुलिस कंप्लेंट की जरूरत नहीं है, किसी तरीके के परिवाद की जरूरत नहीं है, ठीक है। वो व्यक्ति, उस व्यक्ति, वो पुलिस क्या कर सकती है, फर्स्ट हैंड किसी व्यक्ति को गिरफ्तार कर सकती है। तो दोस्तों इस तरीके से हम लोगों ने 215 क्वेश्चंस कर लिए। मैं फटाफट आपको बता देता हूं आपके लिए होमवर्क, मैं फटाफट बता देता हूं कि अगर मुझे तैयारी करनी होती दो UPSI 2021 की तो मैं किस तरीके से करता, और मैं आपको फटाफट रिवाइंड करा देता हूं क्योंकि ये ऐसी चीजें हैं जो हमें मोटिवेट रखती हैं, जो हमें बताती है कि हम सही ट्रैक पे हैं कि नहीं है। देखिए अगर हम बात करें कि हमारे पास एक दिन में कौन-कौन सा कितना टाइम रहता है, तो एक तो मॉर्निंग का समय रहता है, दूसरा नून का मतलब दोपहर का, दूसरा इवनिंग का रहता है, और चौथा नाइट का रहता है। ठीक, मेरे हिसाब से कि आपको 6 से 8 घंटे एकदम तगड़ी नींद लेनी चाहिए बिना किसी डिस्टर्बेंस के, मच्छर वच्छर वाली नींद नहीं, एकदम तगड़ी वाली नींद। और 1 घंटे आप निकाल लीजिए इंटरटेनमेंट के लिए, जिसमें भी आपका मन लगता हो, क्योंकि माना ऐसा जाता है कि भैया जो पढ़ाई है वो शरीर से नहीं दिमाग से होती है। शरीर को अच्छा रखने के लिए क्या जरूरी है, अच्छा खाना, अच्छी एक्सरसाइज, उसी तरीके से दिमाग को अच्छा रखने के लिए इंटरटेनमेंट। तो आप याद रखिएगा छह से आठ घंटे की स्लीप, एक घंटे का इंटरटेनमेंट, ये तो आप निकाल ही लीजिए। उसके बाद जितना वक्त बचे वो सारा अपने लक्ष्य को दीजिए, अपने ड्रीम को दीजिए, क्योंकि मुझे पता है कि आप दिल से चाहते हो UPSI बनना, क्योंकि आप जिस तरीके से लगातार क्लासेस कर रहे हो, मुझे पता है कि आप serious candidate. I can assure you, मैं किसी के साथ बेट लगा सकता हूं, किसी के साथ शर्त लगा सकता हूं कि आप एकदम सीरियस कैंडिडेट हो। और अगर किसी सीरियस कैंडिडेट को का सिलेक्शन ना हो, सोचो एक नंबर से बेचारा रह जाए, कितना दुख होता है, आपकी पूरी जिंदगी पलट जा सी जाती है। और अगर आपकी सिलेक्शन हो जाए और तगड़ी रैंक आ जाए, अभी तक पता नहीं कितने एग्जाम में आप फेल हुए हो, एक सेकंड में सारा खेल बदल जाएगा, रातों रात सारा खेल बदल जाता है। मैं आपको बताता हूं कि जिस व्यक्ति को, जिस लड़के को, ठीक है, सिलेक्शन के एक दिन पहले लड़की रिजेक्ट कर देती है इस बात को लेकर कि भैया बेरोजगार है, वही लड़के जब रिजल्ट आता है और पता चलता है टॉपर है, तो पता चलता है कितना बड़ा नुकसान हो गया है। समझ पा रहे हैं? और इस तरीके की कई सारी कहानियां बहुत फेमस हैं, मैं जल्दी ही उसकी एक बहुत बेहतरीन सी कहानी लेकर के आता हूं, ठीक। लेकिन अभी आपको क्या करना है, अभी आपका मॉर्निंग हो गया, नून हो गया, इवनिंग हो गया और नाइट हो गया, ये चार चीजें हैं, इनको बहुत ध्यान से समझिए। आपके पास चार सब्जेक्ट्स हैं, मैथ, रीजनिंग, हिंदी और जीएस। अब बहुत ध्यान से समझिए, मैथ और रीजनिंग में दोनों एक सप्ताह मत पढ़िए। आप मैथ्स उठा सकते हो, रीजनिंग को भी एक हफ्ते होल्ड कर दीजिए, ऐसा भी कर सकते हो। जब मैथ में आपका एक अच्छी स्ट्रांग होल्ड हो जाएगी तो आप क्या कर सकते हो, फिर इंग्लिश को, रीजनिंग को भी इंट्रोड्यूस कर सकते हो। मैंने कैसे तैयारी की थी मैं आपको बताता हूं। देखो, अगर मुझे तैयारी करनी होती तो मैं मैथ्स उठाता, मैथ्स पहले पढ़ता दो चार पांच घंटे जितना मुझे अच्छा लगता, रीजनिंग को भी रख देता, हिंदी पढ़ता, और जीएस में MoolVidhi और संविधान, इसके अलावा सारी चीजें भी बिटा करके रखता। ठीक, अब देखो तुम्हारे लिए आसान कितनी चीजें हो गई। अब मान लीजिए कि तुमने मॉर्निंग से लेकर के मॉर्निंग से लेकर के नून तक पूरा, मतलब शाम को चार बजे तक आपने केवल मैथ्स पढ़ी, ठीक, फिर चार से लेकर के छह तक आपने दो घंटे हिंदी पढ़ ली, बहुत है दो घंटे भाई। फिर छह बजे के बाद जब तक आपको सोना ना आ जाए तब तक आप MoolVidhi या फिर कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ रहे हो, कितनी तगड़ी से। लड़की गई भाड़ में, इस बार आर या पार, है ना, सही बात है। चलो अब जरा देखो, तो इस तरीके से चीजें बहुत आसान सी हो जाती हैं। हमें करना क्या है, हमें रेगुलर पढ़ते रहना है और कंटेंट को बिल्कुल बदलना नहीं है, ठीक है। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही, मिलते हैं कल की क्लास में। मैं आपको अपना कॉन्टैक्ट नंबर दे देता हूं, वैसे इस पर अभी बात हो नहीं पाएगी, जो मेरा नंबर है वो भी सस्पेंड हो गया है दो तीन दिनों के लिए ना, तो आप किसी भी तरीके से किसी भी आ, आ, आप हमसे बात करना चाहते हो तो व्हाट्सएप नहीं, triple eight one four nine six triple zero पर आप हमें टेलीग्राम पे कॉल मैसेज कर सकते हो, वहां पे हम आपसे जुड़ सकते हैं। बाकी wish you all the best, मस्त रहो, खुश रहो, अच्छे तरीके से तैयारी करते रहो। मिलते हैं कल के क्लास में। थैंक यू वेरी मच। जय हिंद, इंकलाब जिंदाबाद, भारत माता की जय।